नमस्कार, आप देख रहे हैं Rangilo Jhunjhunu. Jhunjhunu जिले भर के किसानों के साथ सरकार धोखा करने में लगी है। किसानों को लेकर सरकार का दोहरा चेहरा उजागर हुआ है। सितंबर में हुई अतिवृष्टि से मूंग, चौड़ा और गवार में हुए नुकसान के बावजूद खराबा घोषित नहीं किया और अब जब किसान उसी फसल को सरकारी खरीद केंद्रों पर बेचने के लिए ला रहे हैं तो क्वालिटी घटिया बताकर उन्हें वापस लौटाया जा रहा है। यानी समर्थन मूल्य पर खरीद के नाम पर किसानों से सीधा धोखा किया जा रहा है। नतीजा, पिछले आठ दिन में जिले के पंद्रह सरकारी खरीद केंद्रों पर महज तीन किसानों से पिचहत्तर क्विंटल मूंग की खरीद हुई है, जबकि जिले भर में इस साल मूंग का उत्पादन सैंतीस हज़ार एक सौ सत्तर टन हुआ है। केंद्रों पर खरीद नहीं होने से जो मूंग समर्थन मूल्य पर सात हज़ार दो सौ पिचहत्तर रुपये तक क्विंटल बिकना चाहिए था, वही बाजार भाव से भी आधे दामों पर बिक रहा है। आज मूंग के लिए बाजार भाव तीन हज़ार से अट्ठावन सौ रुपये हैं, जबकि सरकारी केंद्र पर एक बार क्वालिटी खराब बता देने के बाद इसे बाजार में भी दो हज़ार से तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल में बेचना पड़ता है। यानी खल चूरी के भाव में भी मूंग बेचना पड़ रहा है। दूर दूर से जब किसान सरकारी खरीद केंद्रों पर पहुंचते हैं तो मजबूरी में इन्हें औने पौने दाम पर ही अपनी फसल को बाहर मार्केट में बेचना पड़ता है।